हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज हम फिर से शुरू कर रहे हैं हमारी वही बात, verbs that express the past tense। हमने पिछली बार देखा था कि वर्ब्स प्रेजेंट टेंस को एक्सप्रेस करते हैं, वर्ब्स पास्ट टेंस को एक्सप्रेस करते हैं और वर्ब्स फ्यूचर टेंस को भी एक्सप्रेस करते हैं। इसीलिए बहुत बार जब मैं English grammar सिखाने के लिए जाता हूँ तो मेरे दिमाग में हमेशा ये सवाल होता है कि कहीं वर्ब ये सोल ऑफ English language तो नहीं है। मीन्स अंग्रेजी भाषा अगर हमें सही तरीके से समझ लेनी है तो मुझे बहुत बार लगता है कि we must focus our attention to verbs, more attention to verbs, you know. So there are means अगर हम देखते जाएंगे तो बहुत अलग-अलग शेड्स में हमें वर्ब्स देखने मिलते हैं। जैसे कि एक्टिव वर्ब्स हम जिसे कहते हैं, play, go, come, sit, learn, attend, ये एक्टिव टाइप के वर्ब्स हो जाते हैं जिनको हम मेन वर्ब्स कहते हैं। कुछ वर्ब्स ऐसे होते हैं जैसे helping verbs, am is are was were do does did have has had and all. और कुछ वर्ब्स होते हैं जिनको हम मॉडल ऑक्सिलरीज के रूप में आ, आगे बढ़ाते हैं, no means some verbs come with the modal auxiliaries. तो ये तीनों बातें समझना आ, किसी भी भाषा को समझने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। मीन्स अब हम इतनी इतना जोर क्यों दे रहे हैं? Means when you are preparing for your UPSC examination very particularly and specifically, जब आप बहुत ही ज्यादा स्पेसिफिकली यूपीएससी के एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, जब आप एमपीएससी मेंस के लिए या प्री के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, तो उसमें English का इतना ज्यादा कंट्रीब्यूशन, पार्टिसिपेशन, यू नो, या फिर उसका ज्यादा syllabus न होते हुए भी हमें इसके ऊपर ध्यान क्यों देना चाहिए? So there is a point. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि क्यों हमें अंग्रेजी की तरफ ध्यान देना चाहिए। इस पॉइंट को निपटाते और हमारे मुद्दे की तरफ हम आगे बढ़ जाते। तो अंग्रेजी की तरफ, मराठी, हिंदी, जो भी आपकी लैंग्वेज है उसकी तरफ ध्यान देने की सबसे बड़ी वजह यह है क्योंकि आप जो कुछ भी पढ़ रहे हो, जो कुछ भी समझ रहे हो, जो कुछ भी समझने की कोशिश कर रहे हो, ये सारी बातें भाषा में है, किसी भाषा में है। And when we uh, think in terms of English language, English language I shouldn't say like this, लेकिन English language is more logical. हर भाषा एक तर्क के आधार पर बनती है, लेकिन English language की बनने की जो सूरत है, English language को समझाने की जो एक तरीका तैयार किया गया है, उस तरीके को तैयार करने में बहुत सारे लिंग्विस्ट, न्यूरो लिंग्विस्ट ने, एजुकेटर्स ने, एकेडमिशियंस ने आ, मेहनत की है, बहुत ज़्यादा कोशिश की है, बहुत ज़्यादा रिसर्च किया है और भाषा समझना क्यों किसी भी अभ्यास के लिए ज़्यादा ज़रूरी है इसका आ, जिक्र किया गया है। अब दूसरी बात को ख़त्म करूंगा और फिर हमारे मुद्दे की तरफ जाऊंगा कि क्यों पाल एंड सूरी का ही ग्रामर की किताब हम ले इंटरप्रेट करने के लिए, समझने के लिए। क्यों नहीं हम यूनिवर्सिटी ग्रामर की तरफ जाएं, क्यों नहीं हम कैम्ब्रिज English grammar की तरफ जाएं, क्यों नहीं हम ऑक्सफोर्ड English grammar की तरफ जाएं, क्यों नहीं हम Wren and Martin high school level का जो रेन एंड मार्टिन है उसकी तरफ जाएं, क्यों नहीं जब हजारों किताबें English grammar की मार्केट में पड़ी हैं तो आपको मैं क्यों सजेस्ट करूंगा that you should go for this Pal and Suri. There is a very specific reason, इसके पीछे वजह है, इसको एक खास तरीके से डिजाइन किया गया है and the design is for the competitive exams particularly. The design is very logical design, you know. मैं बिल्कुल भी मार्केटिंग नहीं कर रहा हूँ because I am a professor in senior college. मैं बिल्कुल भी प्रमोट नहीं करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन मैं आपको यह बताने की जरूर कोशिश कर रहा हूँ कि आपकी किताबों का सिलेक्शन, चयन एकदम पक्का होना चाहिए और ये चयन पक्का होने के लिए ही मेरी कोशिश है कि आप एक बार किसी किताब को पकड़ लेते हो तो जरूरी है कि उसी किताब के साथ आपको चलते चले जाना चाहिए ताकि आपको एक अच्छा एक्सपेक्टेड डिजायर्ड रिजल्ट आपको मिल सके। So let us move, let us not waste a lot of time in this kind of warming up sessions and we are moving to these things, that is third part. No, first we had seen articles, secondly we had seen verbs that express the present tense, and now today we shall go for verbs that verbs that express the past tense. Past tense को verbs कैसे एक्सप्रेस करते हैं ये समझना है और इसको समझने के लिए हमें बड़ी सिंपल सी बात करनी है। First of all we must pay attention to one, पहली ये बात है, second you know, then third one is this and fourth one is this. Means जब भी हम आ, जैसे हम अभी यहाँ पर देख रहे हैं थ्री पॉइंट वन, 3.1 को देख रहे हैं तो 3.1 को देखते वक्त हमें इन चार बातों को देखना है। What is that? Positive past tense वाला वर्ब कौन सा है? So that is was, no, correct. दूसरा नेगेटिव पास्ट टेंस का वर्ब कौन सा है? That was was not, was and were I should say. तीसरी बात है कि what is the interrogative of that, that is was I, and what is the short form of uh, that uh, what say <clears throat> Uh, was and were, was not, were not, wasn't, weren't. अब इस बात को आप समझें कि इतनी कॉमन बातें यूपीएससी की प्रिपरेशन करने वाले बच्चों के लिए क्या ज़रूरी है, स्टूडेंट्स के लिए ज़रूरी है, तो हाँ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इन बातों को समझाने के लिए जो तरीका यूज़ किया गया है उस तरीके में हम देखते हैं कि things are taken in a very designed manner, एक खास किस्म के डिजाइन से ली गई बातें हैं, जैसे positive, negative, interrogative and short forms. तो देखो, being a professor in English language and literature, teaching at senior college, कम 22 साल से मैं पढ़ा रहा हूँ। इसमें मेरी समझ में ये बात आई है कि दुनिया भर में भाषा कोई अगर सीखता है, foreign language particularly one who is not native speaker of English, तो जब भाषा सीखता है तो एक्चुअली वो करता क्या है या उसको क्या करना चाहिए, तो सिर्फ चार बातें सीखनी चाहिए। One is parts of speech, then kinds of sentences, tenses and modal auxiliaries. ये बहुत ही बेसिकली ये चार बातें जो सीखता है वो भाषा बड़ी आसानी से सीख सकता है। और इसी को पकड़ के फिर you can go to the advance studies of language, then you can go to the neuro linguistic studies of language, you know that is all up to you, what kind of study you desire to do. But here we have to think in terms of this, that I was or I was not. So what kind of sentence it is? It is a declarative kind of sentence, no? जो मैंने अभी अभी जिक्र किया, declarative kind of sentence. Declarative, that is also called a simple sentence. एक simple sentence होता है और इस simple sentence को हमको क्या लिखना चाहिए? Subject plus V, verb. इस तरीके से जो सेंटेंस बनता है, that kind of sentence is called a simple sentence. ये आपको पता है, राइट? और ये आपको पता होना ही चाहिए, it is a must. दूसरी बात हम देखते हैं, I was और I was not and the form of the sentence is the same, no? Sentence का फॉर्म क्या है? सेम है। Whether you say I was और I was not, the form of the sentence is the same. ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। आपको लगेगा is it that I should prepare my UPSC examination studies this way? Yes, you must study your UPSC, uh, English grammar studies this way. Let us see how these things can be taken then. That why it is important for you to understand the simple, uh, sentence, the declarative sentence, the assertive sentence or the negative sentence as such. And there is the point, because there are only, only four kinds of sentences. कि दुनिया में सिर्फ चार टाइप के सेंटेंस हैं। मैं पांचवें टाइप के सेंटेंस की बात कर सकता था लेकिन मैं टाल देता हूँ। That is called a dative sentence. सिर्फ just for your kind information कि अगर आपको कभी जिंदगी में ऐसा पड़े कि क्या चार ही टाइप के सेंटेंस हैं या पांचवें भी टाइप का सेंटेंस है, तो पांचवें भी टाइप का सेंटेंस माना जाता है उसको। Means usually we don't use that, but yes, just to pray for someone, to wish someone, we use that dative kind of sentence as such, you know, जो इसमें नहीं दिया है। So why a teacher is important along with a book, no, इसके लिए होता है कि teacher interprets things well. Teacher can make things, I don't say easier, but better for you. कोई टीचर आपके लिए चीजें आसान नहीं करता है, वो बेहतर बना सकता है और आपको, आपसे उम्मीद करता है कि आप उसको बेस्ट बना दें। सो लैंग्वेज स्टडीज के ऊपर मेरा बहुत ज्यादा जोर होने की सबसे इंपॉर्टेंट वजह यह भी है that yes, I was, I was not, then interrogative is was I, was I, was I fool, क्या मैं मूर्ख था? Were they my friends, क्या वो मेरे दोस्त थे? अब when I make such kind of expressions, so these are the expressions of no question mark. So it is for a question mark, no? Question mark means interrogative sentence it is. So interrogation is what? Interrogation is to interrogate, to ask a question, to inquire, to make inquiry. अब हमें यह समझना है कि भाई सेंटेंस के तो चार टाइप हैं और जब हम देख रहे हैं कि वर्ब्स जो एक्सप्रेस करते हैं पास्ट टेंस को, तो इन्होंने यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव, जिसको हम डिक्लेरेटिव सेंटेंस और इंट्रोगेटिव सेंटेंस का ही जिक्र क्यों किया? इन्होंने क्यों जिक्र नहीं किया इंपरेटिव सेंटेंस का? इन्होंने क्यों जिक्र नहीं किया एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस का? There is a question must arise, आना ही चाहिए भाई, इन्होंने क्यों नहीं किया? व्हाट वाज द रीजन कि इन्होंने इसका जिक्र नहीं किया? इसका जिक्र न करने की वजह यह है because in the imperative sentence, imperative sentence की शुरुआत मेन वर्ब से होती है, जैसे ऑर्डर सेंटेंस हम जिसे कहते हैं, जैसे कि look at me, okay, listen to me carefully. So look, listen, यहाँ पर वॉज का और वेयर का कोई संबंध ही नहीं है। नो वॉज और जैसे look at me, listen to me carefully, play outside. तो look, look is the main verb, play is a main verb, listen is a main verb. तो इसमें ये वॉज और वेयर का कोई रिलेशन uh, नहीं है। So these two kinds of sentences, no, they were not taken over here, यहाँ पर नहीं लिए गए थे। So let us move for the other things कि I just tell you, focus your mind on the things you are reading, you are listening.
and then think about that thing, you know, because grammar is not such a thing that you can simply, uh, mug up the formulas and then, uh, you will easily, uh, understand things. Language is very very complex thing, but at the same time it is very easy to understand. No, it is very complex, you know, to have the comprehension of these things, but once this complex thing is tackled well, आसानी से आप भाषा को समझ सकते हो। आसानी से आप भाषा को समझ सकते हो तो आप अपनी, आ, जो दूसरी पढ़ाई है, दूसरे विषयों की पढ़ाई है, दूसरा अभ्यास है, उसको भी बड़ी आसानी से कर सकते हो। So this, uh, is possible for every one of you. Let us move for the next one, and that is, uh, 3.2, the past tense of have. No, मैं इसको थोड़ा मिटा देता हूँ। That is what we are going for, the past tense of have. No, past tense of have. Have का कोई past tense है। <clears throat> जैसे हमने पिछले वीडियो में देखा, in the previous video we had seen that, uh, am, is, are, have and has. So these are the words, they belong to present tense and they are the verbs. तो इसी तरीके से इस have का भी कोई past tense है, and that past tense is as had. Past tense of have is had, and this had has many shades actually. इसकी बहुत सारी shades हैं। हम एक दूसरी shade देखेंगे and we shall move better. Form of had, you know, had and had got. What is the past tense of that? It is had and had got. Either you can say had or you can say had got. I had it, I had it, and I had got it. Now what is this have? No, positive, again there is the same design, no, that positive, negative, interrogative and short forms. So it is just to let us know things well in a specific design. किसी खास तत्व से, किसी खास डिजाइन से हमारे दिमाग में चीजें फिट कर, कराने की, आ, कोशिश की जानी चाहिए जब हम खास करके भाषा का अध्ययन कर रहे हों। So, uh, had with, with had with all persons, had not, did not have. So either you can say had not or you can say did not have. Okay, or you can go for had you, did you have? No, let's just make a sentence. Did you have your meal? Yes, I had my meal. Did you have your meal? Yes, I had my. Had you, had you had your meal? ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है, नो? मीन्स जब हम पढ़ाई करते थे, अ, स्कूल में, कॉलेजेस में, तो ऐसे आता था कि have you had your meal, and we were terribly baffled with the two types of have or had used in the same sentence, particularly in the question. और फिर धीरे धीरे जब हम सीखने लगे, पढ़ाई करने लगे, ग्रामर की किताबों का अध्ययन करके उनको इंटरप्रेट करने लगे, एनालिसिस करने लगे, तो we understood that what is the difference between one have and the other have और one have and the had. तो यहाँ पर क्या पूछ रहे हैं हम कि did you have your meal और have you, had you got your mobile is this way, और I had, I had, no height, I'd. So this is what? This is a part of pronunciation then, phonetics. So I'd instead of I had. No, I'd or I didn't. But I we couldn't say here I didn't, I hadn't, because there is had present, seen. But I'd, no, it may go to I would, it may go to, uh, I had, like this only. Instead of had, we can use had got as well. जो अभी अभी हमने देखा कि इस had की जगह पर हम we can also use had got, you know. So instead of had, we can use had got as well. They had sufficient money. They had got sufficient money. Now what is this had? No, हम इससे इसको पूछते हैं कि is it a main verb? Is it a main verb? Uh, my question is to you, is it a main verb? तो यहाँ पर ये main verb की तरह काम नहीं कर रहा है. So no, this is what showing the have or we can say had. These two are showing the possessions. This is the present possession and this is the possession in the past. So they had sufficient money. उनके पास बहुत सारा पैसा था. They had sufficient or they had got sufficient money. उनको बहुत सारा पैसा मिला था. Or we can say they did not have sufficient money. Or we can say did they have sufficient money? उनके पास क्या sufficient पैसा था? Did they have sufficient money? Yeah, they had sufficient money. Or yeah, they had got sufficient money. Or they had, they did not have sufficient money. Means इस सवाल का जवाब जो है ये ये भी हो सकता है, ये ये भी हो सकता है और ये ये भी हो सकता है. No, the answer of this question, no, you can go with either the answer. किसी भी तीनों में से कोई भी एक चूज कर सकते हो as per your I say context, need, convenience, comfort, whatever. Okay, and then we can say, but we did not say, no, यहाँ पर एक नोट दी गई है आपको, but we cannot say they did not have got sufficient money.
No, यहाँ पर एक नोट दी गई है। अब इस नोट की तरफ हमें ध्यान क्यों देना चाहिए? Because many a time in your examination you are asked to find out the errors in the sentence. So if a sentence that does come like this, we cannot say they did not have got sufficient money. They did not have got sufficient money. तो हम बोलेंगे कि यार ये तो सही है क्योंकि have got, had got चलता है, लेकिन when it का it is the matter of the use of did or did not. With this did and did not, you cannot say, uh, had got or have got as such. So they did not have sufficient money is a wrong sentence as such. थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, फिर हम थोड़ा रुक जाएंगे। No, that is simple past tense. This is very important thing. मैंने पहले ही कहा था कि हम जब भी भाषा सीखते हैं तो हम सिर्फ तीन टेंसेस को सीखना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है हमारे लिए। The first tense is present, past and then the third one is future obviously. So जब हम देख रहे हैं कि simple past, so that is also called the past indefinite. No, that is a past indefinite. हमको हर चीज की तरफ, no, my my request is to you that be sure that you are paying attention to each and every word, no, that is shown to you there on the board. Why this simple past tense is called past indefinite? ऐसा सवाल आपको आना चाहिए कि why it is called past indefinite. जैसे हमको definite articles पता है, indefinite article पता है, अब ये past indefinite क्या है भाई? तो जब past indefinite की बात होगी और आपको ये बात समझ में आएगी, then you will be very happy to see क्या है यार, अब मुझे आना शुरू हुआ है, now I can understand things well. No, कैसे इसको हम देखते हैं। Past tense of the verb is did not plus root verb of the form. You know, past tense of the verb क्या होता है? Did not plus root form of the verb. No, root form of the verb is what? The very basic verb, जैसे play, go, come, see, attend, study, listen. No, इस तरीके की जो verbs है। और when they come with did not, तो we take the root verb, but in the what kind of sentences that we shall see very immediately. चलो देखते हैं। Positive, again we have the same thing, positive, negative, interrogative and short forms. This is very important. मैंने इसीलिए पहले ही कहा था कि खास किस्म के डिजाइन की तरह, डिजाइन के तहत आपको समझाने की कोशिश की जा रही है। So what is that? I, we, you, he, she, it, they, ये तो पता है आपको। नो, क्या है ये? First person pronoun, singular pronoun. First person plural pronoun. No, second person plural, singular and plural.
Third person singular, he or she or it, and then third person plural pronoun. अब मैंने ये बात बीच में ही क्यों रुक कर आपको बता दी, मैंने पहले ही कहा था ग्रामर कोई एक चीज नहीं है, ग्रामर कुल मिलाकर है, हर चीज एक दूसरे से जुड़ी हुई है। आपको ये चीजें भी ठीक से पता होनी चाहिए, इसके लिए मैंने सिर्फ इन बातों का जिक्र कर दिया। So I, you can say I played, और you can say we played, और you can say you played, और you can say she played, it played और दे प्लेड। आप कुछ भी कह सकते हो, आपके ऊपर है किसको आप चाहते हो कि कौन खेला, who played. Then इस हु की जगह पर आप किसी को भी डाल सकते हो, you can take I, we, you, he, she, it, whatever. This is the positive. इसको पॉजिटिव क्यों कह रहे हैं? Because there is no negativity, there is no negative word, there is no no. Then past tense with all subjects. The other thing is that I, we again the same is there, and then we can go for did not play. No, हमने पहले ही कहा था कि did not plus root verb. What is that? Did not plus root verb, did not play. और short form क्या है? What is the short form of that? Didn't. That's so simple. No. Uh, first of all, let me, uh, clear this interrogative. That when we make the interrogative with did, तो हमको वर्ब का रूट फॉर्म लेना पड़ता है। No, this is very important. No, बहुत बार ऐसी मिस्टेक हो जाती है, बहुत सारे लोगों से हो जाती है, मैं देखते रहता हूँ। Students make mistakes, parents make mistakes, then even the teachers make mistakes, particularly those who teach English. No, तो हम देख रहे हैं कि डिड और उसके बाद क्या लिया है, प्ले लिया है, नॉट प्लेड। ओके, प्ले लिया है, and then question mark is there. Did they play? Yes, they played. Did they play? Yes, they played. इस तरीके से बात आएगी। And they, no, they didn't play. No, they didn't play. That's it. इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे, बहुत सारी चीजें देखेंगे। यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। This tense is used to express an action that took place at some point of time in the past. He took over as the principal last year. Not exactly when. Last year someday he had, uh, taken over the principal. The child smiled to see her father. Kab? That is not specified. It is used to express an action that took place over a period of time in the past. I work in the Presidency College, Kolkata from 2013 to 2016. यहाँ पर क्या किया है? Specified किया गया है period. Here is there is no Period specified. The other thing is that this tense, uh, like the simple present, can be used when we refer to habitual actions and states. बहुत बार हमारी जो आदतन जो बातें होती हैं उसके लिए सिंपल पास्ट टेंस का इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊंगा। सिंपल पास्ट टेंस में जब हम हैबिचुएट, हैबिचुअल एक्शंस को लेकर बात कर रहे हैं तो इसको तीन तरीके से कहा जाता है। उसमें क्या एक तरीका है to say things in simple past tense. Simple past tense में इस बात का जिक्र हमें करना पड़ता है। लेकिन सिंपल पास्ट टेंस के अलावा भी, जैसे अगर मुझे ऐसा कहना है कि मैं बहुत ज़्यादा क्रिकेट खेलता था या खेला करता था, तो मैं इसको तीन तरीके से कहूँगा। फर्स्ट इज हमारा ये तरीका है कि I played cricket too much when I was in my college. No, जब मैं मेरे कॉलेज में था या during my college days I played cricket too much. Okay, I used to play is also right and I would play is also right. इस इन सारी बातों का बारीक जो बातें हैं, जो छोटी बातें हैं, जो सटल्टीज है, जो माइनर थिंग्स है, माइन्यूट थिंग्स है, इनका जिक्र हम बाद में कभी किसी लेसन में करेंगे। आज के लिए इतना ही काफी है that we shall go with this verbs that express the past tense. और यहाँ पर हम दो तरीके की बातें देख रहे हैं, the main verbs, root verbs, that is what we say, plus something, और जो हमारे ऑक्सिलरी वर्ब्स होते हैं उनको लेकर हम बात कर रहे हैं। नेक्स्ट सेशन में इसी बात को आगे बढ़ाएंगे because there are some thirteen things to learn. No, so far verbs that express the past tense का मीन्स uh, मुद्दा है, इसको हम पूरा करेंगे कल के हमारे स्केड्यूल में। सो, तब तक uh, भाषा को सही तरीके से सीखते रहें, समझते रहें, uh, समझाने की कोशिश करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि जितना ज़्यादा आप दूसरों को भाषा समझाते हो, ग्रामर समझाते हो, आप उसमें ज़्यादा means you become competent, you become the champion in that language as such. So wish you all the best, keep studying. Thank you.